तो एक चक्र या वृत्त का आकार बनता है। इसे विंटर सर्किल के नाम से जाना जाता है। और इधर ये है वृषभ राशि टॉरस, और समीप ही है ये एक शिकारी ओरायन, जिसे हमारे देश में मृग कहा जाता है। मृग के बिल्कुल पास ही है बृहल्लुब्धक या श्वान, इसे अंग्रेजी में कैनिस मेजर कहते हैं। इसके पास ही नजर आता है छोटा श्वान या कैनिस माइनर।
अब इन कंकाल आकृतियों में यदि हम कल्पना से थोड़ी मांस मज्जा चढ़ा दें तो पूरा आकाश जीवंत हो उठता है, पशु पक्षी और योद्धाओं जैसे आकारों से। अब देखिए इन तारों के समूह को। ये है जाना पहचाना सप्तऋषि taramandal. सप्तऋषि के इन दो तारों को जोड़कर यदि उसी रेखा पर आगे बढ़ें तो हमें मिलता है उत्तर दिशा का देवता ध्रुव तारा या पोल स्टार। 5 अंश या डिग्री में विभाजित इस याम्योत्तर रेखा या मेरिडियन की मदद से हम जान सकते हैं कि ध्रुव तारा हमारे यहाँ लगभग 25 अंश की ऊंचाई पर है। आइए अब हम चीन के शहर शंघाई चलें और देखें कि ध्रुव तारा वहां पर कितनी ऊंचाई पर है। लीजिए, अब हम शंघाई के आकाश तले आ गए हैं। यहाँ पर हम पाते हैं कि इसकी ऊंचाई लगभग 31 अंश ऊपर है। Allahabad का अक्षांश या लैटिट्यूड है लगभग 25 अंश, जबकि शंघाई का 31 अंश। यानी ध्रुव तारे की ऊंचाई उस स्थान का अक्षांश बताती है। ध्रुव तारा स्वयं एक छोटे से taramandal में स्थित है,
जिसमें एक छोटे भालू की कल्पना की गई है। सप्तऋषि के पूंछ के इन तीन तारों को जोड़कर उसी गोलाई में आगे बढ़ें तो हमें मिलता है ये चमकदार तारा स्वाति या ऑक्टरस, जो बूटिस या भूतक taramandal में मौजूद है।
सप्तऋषि के थोड़ा उत्तर की ओर देखिए। क्या आप यहाँ पर एक प्रश्न चिन्ह या हंसिये की आकृति की कल्पना कर सकते हैं? इस taramandal का नाम है सिंह राशि या लियो। इसका सबसे चमकीला तारा मघा या रेगुलस कहलाता है। दक्षिण दिशा की ओर क्षितिज के समीप एक अन्य आकर्षक taramandal उपस्थित है। ये है वृश्चिक या स्कॉर्पियस। रक्तिम आभा वाला ये चमकीला तारा सहज ही ध्यान आकर्षित कर रहा है। ये है ज्येष्ठा या एंटरिस। भारतीय पंचांग के ज्येष्ठ मास का नाम इसी नक्षत्र से मिला है। अब जरा इन तारों को देखिए। क्या आप इन तारों में किसी जानी पहचानी आकृति की कल्पना कर सकते हैं? बिल्कुल चाय की केटली लगती है ना? परंतु हमारे पूर्वजों की कल्पना में ये है एक धनुर्धर, जिसे धनुराशि या सेजिटेरियस कहते हैं। यहाँ ऐसा प्रतीत होता है मानो बिच्छू की मुड़ी हुई खतरनाक पूंछ पर इस केतली से दिव्य पदार्थ प्रवाहित हो रहा हो। वृश्चिक के निकट ही आप यहाँ एक बादलनुमा पट्टी तो अवश्य देख रहे होंगे। ये बादल नहीं है, बल्कि इस क्षेत्र में लाखों प्रकाश बिंदु समाये हुए हैं। इसे आकाश गंगा या मिल्की वे कहते हैं। इस पट्टी के और अन्य दिशाओं में दिखाई दे रहे हजारों तारे सभी तारों के एक विशाल नगर का हिस्सा है, जिसे मंदाकिनी या Galaxy कहते हैं। धनु राशि के निकट ही यहाँ इस चमकीले पिंड को देखिए। ये कोई तारा नहीं है, बल्कि एक ग्रह है, शनि या सैटर्न। शनि आकार में सौर मंडल का दूसरा बड़ा ग्रह है। एक छोटी सी दूरबीन से भी इसके वलयों को देखा जा सकता है। वॉयजर अंतरिक्ष अभियान ने ही पता लगाया था कि ये वलय बर्फ के टुकड़ों व छोटे-छोटे कंकड़ पत्थरों और धूल के बने हैं।
वाह, कितना सुंदर दृश्य।
Yes. और
शनि भी अन्य 7 ग्रहों की तरह सूर्य की परिक्रमा करता है। हमारी पृथ्वी भी उन ग्रहों की तरह सौर मंडल का हिस्सा है। हम आशा करते हैं आप अपने व्यस्त जीवन से थोड़ा समय निकालेंगे और ऊपर आकाश में नजर डालकर उनमें से कुछ को पहचानने का प्रयास अवश्य करेंगे, जिन आकृतियों से आज हमने परिचय प्राप्त किया है। तारों से दोस्ती कराने के बाद अब हम अपने डिजिस्टार प्रणाली के माध्यम से दूर अंतरिक्ष की सैर के लिए चलते हैं। तो दिल थाम के बैठिए और आनंद लीजिए इस रोमांचकारी यात्रा का।
अंधकारमय खुला रात्रि आकाश, बेहद सुंदर और रहस्यमयी। प्राचीन मिथक, अलाव कहानियां मानव के लिए हमेशा से ही जिज्ञासा एवं कौतूहल का विषय रहा है। आरंभ से ही मनुष्य रात्रि में बदलाव, जैसे ग्रहों की परेड, चंद्रमा की बदलती कलाओं और यदा कदा आकाश में चमकते हुए उल्कापिंडों से अवगत होता रहा है।